बच्चों लोग, इस क्वेश्चन में आपके सामने एक बड़ा सा कंपाउंड बना दिया गया है, तो कंपाउंड देखकर डरना नहीं है। केमिस्ट्री में जितना बड़ा कंपाउंड होगा उतना क्वेश्चन क्या होता है, आसान होता है। तो आपको फिगर का फोबिया नहीं करना है। तो इसमें आपको सिंपली पूछा गया है इस बड़े से कंपाउंड में आपका कितना इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर होने वाला है। तो ध्यान देंगे, बेंजीन क्या होता है, इलेक्ट्रॉन रिच होता है, वहाँ पे उसको हटा के आप सोचो। तो ध्यान देंगे यहाँ पे इस पाई बॉन्ड पे देखो, यहाँ पे सी और ओ के बीच का पाई बॉन्ड है, तो यहाँ को आप ब्रेक करोगे तो यहाँ पे नेगेटिव बनेगा, यहाँ पे पॉजिटिव बनेगा, क्योंकि ओ ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। तो ये जो पॉजिटिव बना, ठीक है, यानी यहाँ पे डेंसिटी क्या है, डेंसिटी का कमी हो चुका है, यानी ये एक इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर की तरह बिहेव कर सकता है, ठीक। और इस डर, इस पॉजिटिव के बगल में एक पाई बॉन्ड है, उसको तोड़ोगे तो नेगेटिव और यहाँ पॉजिटिव बन सकता है, यानी ये दूसरा इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर की तरह बिहेव कर सकता है। तो मैं नंबरिंग कर रहा हूँ, ये अपना पहला हुआ, ये अपना दूसरा हुआ। अब ध्यान देना, नीचे में सी एन ग्रुप है, तो सी एन ग्रुप में आपको पता है कि सी एन ग्रुप में सी और एन में पाई बॉन्ड बना होता है, तो पाई जो ब्रेक करोगे तो एन पे नेगेटिव आएगा, सी पे क्या बनेगा, पॉजिटिव बनेगा। यानी ये आपका थर्ड इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर की तरह बिहेव कर सकता है। तो इस फिगर में टोटल कितने इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर होंगे बच्चे लोग, तो होगा थ्री। तो बच्चों लोग सिंपली ये क्वेश्चन बॉन्ड ब्रेक से था, आपको पता होना चाहिए कि कहाँ पे चाहे पॉजिटिव बन सकता है, उसके अकॉर्डिंग आपको आंसर करना था। इस तरह के बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट्स को समझने के लिए हमारे साथ बने रहें। मिलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन।